इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। यह हमारी आंट में भोजन के सरल ग्लूकोज, यानि की शरकरा में टूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर में वृध्धी कम हो जाती है. यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरेक्ट ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है. रक्ट शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं. अगर आपको टाइब दो मधुमे है और पहले से ही हिर्दे रोग है तो वोगले मैक एमेफ शून दशमलव दो टैबलेट एसार हिर्दे रोग से मरने के जोखिम को कम करेगा. उचिताहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी. आपको इसका उप्योग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारित किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है. इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, कुछलें या तोड़ें नहीं. वोगलिमेक एमेफ शून दशमलव दो टेबलेट एसार को भोजन के साथ लेना बहतर होता है. वोगलिमेक एमेफ शून दशमलव दो टेबलेट एसार दो एंटिडाइबिटिक दवाओं का मिश्रण है. मिटफॉमिन और वोगलिबोज. मेटफॉमिन आपके शरीर में चीन चैनल शरकरा में तोड़ देता है। ये भुजन के बाद रक्त शरकरा को बहुत अधिक बढ़ने से रोकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें।